हेलो दोस्तों नमस्कार, smkc channel में आपका स्वागत है। दोस्तों फाइनेंशियल ईयर तेईस के क्वार्टर वन में कई सारे कंपनियां ने Bonus और स्टॉक स्प्लिट की घोषणा किया है। उनमें से दोस्तों आज दो शेयर पे ही चर्चा करेंगे जिन कंपनी का फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है और उस कंपनी में फ्यूचर के लिए बहुत अच्छी है, तो आप शॉर्ट टाइम में प्रॉफिट भी बुक करके निकल सकते हैं और लॉन्ग टाइम के नज़रिए से भी निवेश कर सकते हैं। ऐसी दो कंपनियां के बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो स्टॉक मार्केट के Combo को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। पहली कंपनी है दोस्तों भारत गियर्स लिमिटेड। यह कंपनी अपने शेयर होल्डर को वन is to to के रेशियो में Bonus देने जा रही है और बीते शुक्रवार के दिन इन्होंने one point zero seven percent की बढ़त के साथ मार्केट बंद हुआ है एक सौ चौरानवे रुपया चालीस पैसे पे। पिछले कुछ दिनों का अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखें भारत गियर्स का, पिछले एक महीने में इन्होंने चालीस परसेंट का रिटर्न दिया है और अगर हम तीन मंथ की में देखें तो इन्होंने सैंतालीस परसेंट का रिटर्न दिया है। पिछले एक सालों में इन्होंने इकतीस परसेंट का रिटर्न दिया है और पिछले तीन साल में दो सौ पाँच परसेंट का। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो पिछले सात आठ मंथ से जिस प्रकार से मार्केट में मंदी थी उस बीच में यह कंपनी अपने शेयर होल्डर को चालीस परसेंट का रिटर्न दिया है। भारत गियर्स लिमिटेड काफ़ी पुरानी कंपनी है क्योंकि इसका उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में गठन किया गया था और कंपनी सबसे बड़ा गियर निर्माता कंपनी है और हर एक प्रकार की गियर की निर्माण करती है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ कंपनी टू व्हीलर के लिए गियर बॉक्स बनाती है, टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर या थ्री व्हीलर या फिर बड़ी बड़ी व्हीकलें, सभी के लिए यह कंपनी गियर बॉक्स बनाती है। और मार्केट कैप के हिसाब से एक छोटी सी कंपनी है, मात्र एक सौ अंठानवे करोड़ की। प्राइस अर्निंग रेशियो देखें नाइन पॉइंट थ्री नाइन पे ट्रेड कर रही है, जो कि सस्ते वैल्यूएशन पे इस समय आपको शेयर मिल रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय बहुत ही अच्छा है चौबीस का और रिटर्न ऑन इक्विटी पच्चीस पॉइंट पाँच परसेंट का। बुक वैल्यू एक सौ छः रुपया पे ट्रेड कर रही है, जो कि करंट प्राइस से एक तिहाई भाग पे ट्रेड कर रही है। इस बीच में यह कंपनी ने दो सौ पाँच रुपये का हाई लगाया, एक सौ बीस रुपये का लो रहा। कंपनी डिविडेंड देती है कभी कभी, जब भी इन कंपनी के मैनेजमेंट डायरेक्टर को लगता है कि हमें डिविडेंड देना चाहिए तब देती है। फेस वैल्यू दस है, तो स्टॉक स्प्लिट का भी भविष्य में आपको लाभ मिल सकता है अगर आप लॉन्ग टाइम का पोजीशन लेते हैं तो। हालांकि हम आपको बता दें दोस्तों, यह कंपनी जिस सेक्टर में कारोबार कर रही है उस सेक्टर में एक से बढ़कर एक दिग्गज कंपनी है। आप यहां पर देखें तो मदरसन सुमी सिस्टम लिमिटेड, उनके देखें Busch, Minda, Motherson Sumi wiring limited, तो कई सारे एक से बढ़कर एक कंपनियां हैं। उन सभी में आठवें स्थान पे आती दोस्तों भारत गियर्स लिमिटेड। लेकिन कारोबारी पुरानी होने के कारण से इसमें भरोसा कर सकते हैं।
और क्वार्टर वन के रिजल्ट में इनमें थोड़ी सी गिरावट भी देखने को मिल रही है। सेल्स में आप देख सकते हैं मात्र एक सौ तिरासी करोड़ का सेल किया और इस बीच में जो कंपनी को प्रॉफिट होना था वो मात्र चार करोड़ तीस लाख का हुआ है। पच्चीस परसेंट प्रॉफिट मार्जिन भी देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखें साल दो हज़ार ग्यारह से लेकर बाईस तक, यानी कि पिछले ग्यारह साल में यह कंपनी में सात परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट हर बार रेवेन्यू में तेज़ी देखने को मिला है। और कुल मिलाकर फाइनेंशियल ईयर इक्कीस में इन्होंने पाँच सौ तीन करोड़ का सेल किया था और मार्च दो हज़ार बाईस में इन्होंने सात सौ उनतीस करोड़ का सेल किया है। इस बीच में जो कंपनी को प्रॉफिट होना था दोस्तों, तो आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर बाईस में तो इन्होंने छब्बीस करोड़ का प्रॉफिट दर्ज किया है, लेकिन इसके पहले कंपनी को आठ करोड़ का लॉस हुआ था और कंपनी को कई बार दोस्तों लॉस का सामना करना पड़ा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं साल दो हज़ार बीस में। और अगर हम प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों पचपन पचपन दशमलव तीन दो परसेंट की हिस्सेदारी प्रमोटर के पास है। उनके बाद एफ I वाले के पास one point three six percent की हिस्सेदारी है, डोमेस्टिक वाले के पास पॉइंट जीरो थ्री परसेंट की हिस्सेदारी है और पब्लिक के पास फोर्टी थ्री परसेंट की हिस्सेदारी है। पिछले कुछ सालों का अगर डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड देखें bharat gears लिमिटेड का, तो आखिरी बार इन्होंने दो हज़ार उन्नीस में एक रुपया पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड दिया था। साल दो हज़ार चौदह में एक रुपया, दो हज़ार तेरह में एक रुपया अस्सी पैसा, दो हज़ार बारह में एक रुपया अस्सी पैसा। तो जब कंपनी में प्रॉफिट होता है तो अपने शेयर होल्डर को भी बांटते हैं। अब बात रही Bonus की, तो पहली बार ये कंपनी अपने शेयर होल्डर को Bonus देने जा रही है, बीस शेयर के बदले में दस शेयर। इन्होंने एक्स Bonus डेट रखा है सत्ताईस सितंबर दो हज़ार बाईस। दूसरी कंपनी I T sector से जुड़ी हुई है जिसका नाम है दोस्तों A A A technology limited. यह कंपनी भी अपने शेयर होल्डर को वन is to to के रेशियो में Bonus देने वाली है। अब कंपनी का फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है दोस्तों, और साथ में यह कंपनी कुछ ना कुछ अपने शेयर होल्डर को हर साल डिविडेंड भी देती है। दोनों तरफ से आपको फ़ायदा मिल सकती है। और जिस तरीके का इन शेयरों का ग्राफ देखने को मिल रहा है, हो सकता है फाइनेंशियल ईयर बाईस और तेईस के बीच में मल्टीबैगर स्टॉक भी साबित हो सकता है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि company half yearly quarter result लेके आती है और पिछले दो क्वार्टर में ज़बरदस्त परफॉर्म की थी, क्योंकि यहाँ पर सितंबर दो हज़ार इक्कीस की अगर बात करें तो इन्होंने चार करोड़ इकतालीस लाख का सेल किया था और मार्च दो हज़ार बाईस में इन्होंने नौ करोड़ निन्यानवे लाख का। अब आने वाले हैं दोस्तों फाइनेंशियल ईयर तेईस के क्वार्टर वन, इस कंपनी के उम्मीद की जा रही है कि लगभग तेरह करोड़ का सेल दिखाएंगे, उसके अकॉर्डिंग कंपनी प्रॉफिट भी करेगी। तो कुल मिलाकर देख सकते हैं अगले बार कंपनी ने लगभग दस करोड़ सेल करने के बावजूद भी डेढ़ करोड़ का प्रॉफिट किया था।
और मार्केट कैप के हिसाब से एक स्मॉल कैप की कंपनी है, मात्र एक सौ पंद्रह करोड़ का और प्राइस अर्निंग रेशियो सत्तावन पॉइंट सात पे ट्रेड कर रही है, जो थोड़ी महंगी प्राइस दिख रही है एक सौ पैंतीस रुपया। फिलहाल रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय बारह का है और रिटर्न ऑन इक्विटी आठ का है। बुक वैल्यू अट्ठाईस रुपये पे ट्रेड कर रही है। हाई इस बीच में एक सौ उनचालीस रुपये का लगाया है, लो सैंतालीस रुपये बीस का है। और डिविडेंड यील्ड जो निकल कर आ रहा है दोस्तों नाम मात्र का है, point two five percent, face value दस है। क्योंकि कंपनी जो भी लाभांश कमाती है दोस्तों, यहाँ पर साफ शब्दों में कहा गया है उसका इक्कीस परसेंट जो है डिविडेंड के रूप में अपने शेयर होल्डर को बांट देती है और पूरी तरीके से कंपनी डेट फ्री है। जाहिर सी बात है जो कंपनी डेट फ्री रहेगी, कमाने के बाद सिर्फ वो टैक्स देंगे और बचे पैसे से कारोबार को आगे भी बढ़ा सकते हैं उन प्रॉफिट पैसों से। फिलहाल दोस्तों अगर देखा जाए यह भी पिछले दस सालों में तो कंपनी में सेल्स में ज़्यादा का अंतर देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि इसके कॉम्पिटिटर एक से बढ़कर एक कंपनियां हैं। तो यहाँ पर साल दो हज़ार ग्यारह में दस करोड़ का सेल हुआ करता था, तो बाईस में भी मात्र चौदह करोड़ का ही सेल है और उसके अपेक्षा कंपनी जो है दो करोड़ का प्रॉफिट दर्ज किया है फाइनेंशियल ईयर बाईस में। यानी कि यहाँ पर साफ शब्दों में देखा जाए तो कंपनी अपने कारोबार को आगे नहीं बढ़ा रहा है, जहाँ तक है वहीं तक यह कंपनी सीमित होके रह गई है। आपको बता दें दोस्तों कि ये ज़्यादा पुरानी लिस्टेड कंपनी नहीं है, लगभग एक साल पहले लिस्टेड हुई थी और उस दरमियान में देखें तो यह कंपनी ने पिछले एक महीने में पच्चीस परसेंट का रिटर्न दिया है, पिछले तीन मंथ में नब्बे परसेंट का और पिछले नौ मंथ में एक सौ अट्ठाईस परसेंट और एक साल में लगभग एक सौ अस्सी परसेंट का रिटर्न दिया है। तो ओवरऑल ये कंपनी रिटर्न के मामले में तो अच्छी है। तो प्रॉफिट नज़रिए से ये भी देखें कि साल दो हज़ार इक्कीस में इन्होंने दो बार डिविडेंड दिया है पचास पैसे और पचास पैसे का। अब दोस्तों ये कंपनी देने जा रही है Bonus, तो Bonus का रिकॉर्ड डेट नोट कर लें, तेरह सितंबर दो हज़ार बाईस को वन is to one के रेशियो में Bonus देने जा रही है, यानी कि बीस शेयर के बदले में दस शेयर, तो टोटल आपके पास शेयरों की संख्या तीस हो जाएंगे। फिलहाल दोस्तों जितने भी कंपनियां Bonus स्टॉक स्प्लिट दे रही है उनमें से तो ये दोनों कंपनी अच्छी है, लेकिन इन दोनों से भी अच्छी कंपनी है दोस्तों bajaj finserv लिमिटेड। उसमें हो सके तो आपको शेयर टूटने के बाद खरीदारी कर लेनी चाहिए, या फिर हो सके तो आज के रेट में एक शेयर ही खरीद लें, क्योंकि एक शेयर के बदले में आपको दस शेयर दिए जाएंगे। तो bajaj finserv लिमिटेड पे हमने कल ही वीडियो बना रखी थी, तो वह वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक में मिल जाएगा। बहुत सारे कमेंट ऐसा भी पढ़ने को मिला है कि हमें Bonus से क्या फ़ायदा, जब शेयर टूटने के बाद बेशक शेयर एक के बदले में दो हो जाएंगे, ये तीस के बदले में चालीस हो जाएंगे, लेकिन वैल्यूएशन बाय वही रहती है। बिल्कुल सही बात है, लेकिन दोस्तों हर कंपनी के जो डायरेक्टर होते हैं वो इस उम्मीद से अपने शेयर को तोड़ते हैं ताकि शेयर का प्राइस छोटा होने के बाद हमारे शेयरों में छोटा निवेशक ज़्यादा खरीदारी कर सके। अब जिस वस्तु में ज़्यादा खरीदारी होगी उनके भाव में ऑटोमेटिक उछाल आएंगे ही आएंगे। इसलिए दोस्तों बोनस या स्टॉक स्प्लिट दिए जाते हैं। और जिन इन्वेस्टरों के पास Ruchira papers limited, Ram Ratan wires, Pondy Exide, ये सभी कंपनियां जो है बोनस देने जा रही है। अगर आपके पास शेयर हैं तो आप अगर कमेंट करते हैं तो हम इन सभी शेयरों पे वीडियो आप तक ज़रूर बना के भेजेंगे।